Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं फ्रेंड्स कि इस समय Chinese violet के प्लांट को कैसे हम cutting से लगा सकते हैं। और बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है और बारिश का मौसम भी चल रहा है तो इसमें आप ढेरों सारी cuttings लगा करके ढेरों सारे नए नए प्लांट तैयार कर सकते हैं इस समय। और बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुंदर ये पौधा होता है और परमानेंट पौधा होता है। तो इससे पहले मेरे कुछ गार्डन के फ्लावर्स देख लीजिए। ये रेड कलर में है जीनिया फ्रेंड्स, और इसमें जीनिया में मेरे कैटरपिलर का बहुत ही ज़्यादा अटैक हो गया है, देख सकते हैं। सारे पत्तियों को चट कर जा रहा है ये, और मैं बहुत खोजती हूँ लेकिन मुझे दिखाई ही नहीं देता है। और एक ये देखिए बटरफ्लाई कितनी मज़े ले रही है ये फूलों पर बैठ कर के। तो फ्रेंड्स इधर देख सकते हैं मैंने मैरीगोल्ड की सारी पिंचिंग करके छोड़ दिया है और सभी में न्यू न्यू ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई है। पिंचिंग करने के बाद नए नए ब्रांचेस निकलने लगे हैं। और एक इधर जीनिया, ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर है। ये जो जिट्रोफा फ्लावर की कलर होती है फ्रेंड्स, बिल्कुल उसी की तरह है ये, वही कलर है और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है इसके कलर्स। तो ये मैं नर्सरी से इसके सीड ले लाई थी तो उसी को मैंने ग्रो किया है। तो ये लगता है वाइट कलर का होगा, सफ़ेद खिलेगा तब पता चलेगा। और एक इधर देख सकते हैं लाइट पिंक, एक येलो, और बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये सारे कलर्स अलग-अलग कलर्स के निकल कर के आ रहे हैं और काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। तो अगर video अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय channel और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली video की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स प्लीज़ एक लाइक तो कर दिया करिए आप सब, आपके लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और हमारा video बनाने में भी मन लगता है कि हाँ चलो मेरे video किस, किसी को तो पसंद आ रहे हैं। तो इधर देखिए एक जीनिया है फ्रेंड्स, और इसमें बहुत ढेर सारे प्लांट है तो इसलिए इसके फ्लावर की साइज़ थोड़ा छोटा आया है और लेकिन काफ़ी खूबसूरत ये भी कलर लग रहा है। एक ये कलर्स का है और धीरे धीरे जैसे जैसे खिलते जाएंगे सभी अलग अलग कलर से हैं तो सभी अलग अलग निकल करके आएंगे। इधर देख सकते हैं डबल लेयर का हिबिस्कस दो खिले हुए हैं और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये भी। और एक इधर देखिए लाइट पिंक जीनिया, ये भी खिला हुआ है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है देखने में, बहुत सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स आज हम Chinese violet को cutting से लगाने जा रहे हैं, तो सोचा आप सबसे शेयर कर दें। और बहुत ही प्यारा ये पौधा होता है, परमानेंट पौधा है। इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और किसी भी वेस्ट पॉट्स में भी लगा सकते हैं, वेस्ट मटेरियल में भी लगा सकते हैं, किसी भी चीज़ में, छोटे-छोटे प्लांटर्स में भी चल जाने वाला ये प्लांट है।
और इसमें पर्पल कलर के छोटे छोटे फ्लावर्स भी आते हैं और बहुत ही प्यारा ये पौधा है। अगर फूल नहीं खिलते हैं तो भी ये पत्तियों से बहुत ही खूबसूरती से दिखता है ये। इसकी पत्तियाँ ही बहुत खूबसूरत लगती हैं देखने में। और देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। और इसमें इस समय एरियल रूट्स बने हुए हैं सब फ्रेंड्स। अगर इसको देखेंगे तो इसमें से बड़े बड़े सब एरियल रूट्स निकले हुए हैं। तो बहुत इजी से ये लग जाएगा cutting से। और देख सकते हैं छोटे छोटे प्लांटर्स में मैंने लगाया है, सिर्फ़ चार इंच का गमला है ये। और देखिए कितनी इसकी हाइट हो गई है, ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा हो गया है। तो इस समय आप cutting से इसके ढेरों सारे नए नए पौधे तैयार कर लीजिए। और इसी को मैं आज cutting से लगाने वाली हूँ। और इसमें भी देख सकते हैं कितने ढेर सारे एरियल रूट्स बने हुए हैं सभी में। और कुछ की cuttings मैं दस दिन पहले ही लगाई थी फ्रेंड्स, तो उसको भी मैं दिखाऊंगी। उसकी भी cuttings काफ़ी अच्छी लग गई है और रूटिंग भी बहुत अच्छी से हो गई है। तो देखिए इतनी बड़ी बड़ी एरियल रूट्स सब इसमें निकले हुए हैं। तो हंड्रेड परसेंट ये एक भी cutting आपकी फेल नहीं होगी, चाहे जैसे सॉइल में आप लगा देंगे वैसे सॉइल में ये लग जाएगी। ये नहीं कि आप इसे सिर्फ सैंड में ही लगा सकते हैं, कोई भी मिट्टी में लगा सकते हैं, बट चिकनी मिट्टी नहीं होनी चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि चिकनी मिट्टी में थोड़ा प्लांट नहीं चलते हैं, तो इसलिए चिकनी मिट्टी में नहीं लगाना चाहिए। तो आपके गार्डन सॉइल जो भी है उसमें आप बहुत अच्छे से लगा सकते हैं। तो ये देखिए दस दिन पहले ही मैंने इसको cutting से लगाया, देख सकते हैं इतनी बड़ी बड़ी इसमें एरियल रूट्स सब बने हुए हैं। इधर देखिए ये भी, और इसमें रूटिंग भी काफ़ी अच्छी हो गई है। मैं आपको निकाल करके एक दिखाती हूँ फ्रेंड्स। और काफ़ी अच्छे से इसकी cuttings चल गई है सारी, एक भी cutting मेरी ख़राब नहीं हुई है। और इसकी रूटिंग देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हुई है, कितनी बड़ी बड़ी रूटिंग हुई है, देख सकते हैं इसमें रूट्स बने हुए हैं। तो सिर्फ इसे मिट्टी में भी आप लगा सकते हैं, चाहे सैंड में भी लगा सकते हैं, चाहे जिस भी मिट्टी में लगाएंगे बहुत अच्छी ये cutting चल जाएगी। बस कोई भी बच्चा भी इसको cutting से लगा सकता है इस समय। और इसमें एरियल रूट्स बने हैं तो हंड्रेड परसेंट एक भी cutting आपकी फेल नहीं होगी। और बारिश का मौसम भी चल रहा है, तो मैंने इसको cutting लगा करके धूप में ही छोड़ दिया था, शेड में भी नहीं रखा था, फिर भी देखिए कितनी अच्छी इसमें रूटिंग हुई है, सारे cuttings मेरे लग गए हैं। और पत्तों से भी ये बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत लगता है। फूल नहीं आएंगे तो भी ये पत्तों से बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो ये देखिए मैंने प्लांटर्स में मिट्टी भर लिया है। तो ये मेरा सब गार्डन का ही मिट्टी है, गमलों का, पुराने गमलों की ही मिट्टी है। मैंने कोई इसमें कुछ भी नहीं मिलाया, नहीं खाद, कुछ भी नहीं। इसमें सिर्फ जो मेरे पुराने गमले की मिट्टी है, इसमें सैंड मिला हुआ है और मिट्टी है, तो वही मैं मिट्टी इसमें भर करके लगा रही हूँ। कोई खाद मैंने इसमें नहीं डाला है, बस ऐसे ही इसको भर लिया है मैंने। चाहे तो आप खाद भी मिला सकते हैं, लेकिन cuttings लगाते समय खाद नहीं मिलाना चाहिए, नहीं तो वो जो खाद की गर्माहट होती है तो वो cuttings को जला देती है, ख़राब कर देती है। तो इसलिए खाद बाद में आप मिला सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं कितनी अच्छी इसमें एरियल रूट्स रूट्स सब बनी हुई है, बाहर से जड़ें निकली हुई हैं। तो बहुत ही अच्छा ये पौधा होता है। तो इस समय इसके ढेरों सारे नए नए cuttings लगा करके आप ढेरों सारे, हज़ारों सारे पौधे बना सकते हैं आप इस समय। और जितना आप cutting करेंगे इसमें से आपके न्यू न्यू ब्रांचेस भी आएंगी हर जगह से और आपका प्लांट भी काफ़ी हेल्दी हो जाएगा, घना हो जाएगा। तो इसलिए आप इस समय इसकी cuttings भी कर लीजिए, आपका प्लांट फिर से नए नए ब्रांच के साथ हेल्दी हो जाएगा। और इसकी जड़ें देखिए नीचे से कितनी अच्छी निकली हुई है। तो कुछ दिन पहले मैं उस प्लांटर की cutting लगाई थी तो उसमें भी नए नए सूट्स सब बन गए हैं। तो वो प्लांट हेल्दी हो गया है, इसको आप प्रून कर देंगे तो आपका ये प्लांट भी न्यू ग्रोथ करेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसको कट कर लिया है और कुछ भी मैं नहीं लगा रही हूँ, बस ऐसे ही इसको सॉइल में दबा दे रही हूँ, लगा दे रही हूँ बस। और ना ही रूटिंग हार्मोन मैं लगा रही हूँ, ना ही एलोवेरा जेल लगा रही हूँ, बस कुछ भी नहीं लगा रही हूँ। आप सब देख सकते हैं, ऐसे ही बस मैं इसको लेकर के मिट्टी में लगा दे रही हूँ। तो आपसे अगर नहीं लग रही है तो आप रूटिंग हार्मोन लगा सकते हैं या एलोवेरा जेल भी लगा सकते हैं ताकि कोई फंगस ना लग सके। लेकिन मैं ऐसे ही बस लगा देती हूँ, मेरी सारी cuttings चल जाती है, एक भी cuttings फेल नहीं होती है। तो इसलिए मैं कुछ भी नहीं इसमें मिलाई हूँ, ना ही फंगिसाइड डाली हूँ मिट्टी में और ना ही इसमें कुछ भी लगा रही हूँ रूटिंग हार्मोन के तौर पे। तो बहुत ही इजी टू ग्रो ये प्लांट होता है, बहुत इजी से cutting इसकी लग जाती है। तो आप इस समय इसके ढेरों सारे नए नए cuttings लगा करके नए नए ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं और काफ़ी खूबसूरत लगती है इसकी पत्तियाँ। और पर्पल कलर कलर के छोटे छोटे वायलेट कलर के फूल भी आते हैं, वायलेट कलर में होते हैं छोटे छोटे फूल, काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। जब ये पूरा प्लांटर भर के लगाएंगे तो खिलेगा तो काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और इसको अगर आप घना बनाना चाहते हैं तो ऊपर से अगर आप इसे पिंच कर देंगे तो साइड साइड से न्यू न्यू ब्रांचेस भी आएंगी, तो आपका प्लांट घना भी हो जाएगा। तो जो मैं निकाली थी उसको भी इसी में मैं लगा दे रही हूँ। और देख सकते हैं मेरा पूरा प्लांटर लग करके हो गया है रेडी। इसे कहीं भी आप हैंग कर सकते हैं या ऐसे ही रख सकते हैं, तो काफ़ी खूबसूरत लगती है। अगर फूल भी नहीं आ रहे हैं तो भी पत्तों के कारण बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा आपका प्लांटर और आपका गार्डन। तो इसे आप ज़रूर इस समय अपने घर में ऐड करिए, गार्डन में ऐड करिए और पानी डाल करके आप इसे रख दीजिए कहीं शेड पर, शेड जगह पे। और बारिश हो तो बारिश में रख दीजिए फ्रेंड्स, अगर आपके पास नहीं तो नर्सरी से अभी ला सकते हैं। तो चलते हैं, बाय।